मेरी चैनल पर एक giveaway चल रहा है Redmi 4 का तो अभी तक आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए और यह जो आई बटन में वीडियो है Redmi 4 giveaway प्लस वेरिस नौगट अपडेट 4 और Redmi 4 वो वीडियो देख लीजिए उसमें सारी डिटेल्स आपको giveaway के बारे में मिल जाएगी तो थैंक्स पो वाचिंग एंड लेट्स गेट स्टार्टिग चाओं मी ने इंडिया में तीन प्रोड़क्स को चुपके से लॉंच कर दिया है उसमें से एक प्रोड़क्स है MI Bluetooth स्पिकर और आपको दूसरे वीडियो मेरी चैनल पे मिल जाएगे पावर बैंक और मी वाइफा रिपिटर 2 के लिए और इस वीडियो में हम बात करने वाले है MI Bluetooth स्पिकर मीनी के बारे में तो मी म्यूजिक फेस्टिवल उनका आ रहा है तो उसके लिए उन्होंने निव प्रोड़क्स किया है जो की है ये मी Bluetooth स्पिकर मीनी तो आज हम उसके बारे में जानेंगे क्या कुछ है क्या कुछ नहीं है और अच्छा है कि बुरा है ये दिखने में एकदम वो मॉस्किटों मारने के लिए जो आता है उसके जैसा लगता है पर ये है Bluetooth स्पिकर तो मॉडल कुछ अजीप सा है और ये फुल मैटल है फुल मैटल मतब आप जिराओगे तो भी ये टूटेगा नहीं तो बहुत ही बिल्ट वालिटी अच्छी भी गई है इसकी प्राइज रखी गई है 1299 मतब 1300 मतब 1300 रूपीज और ये दो कलर्स में अवेलेबल है एक ब्लैक और एक गोल्ड और जो गोल्ड कलर है वो अभी प्राइयाइए तो आपके हाथ मतलब आप मुठी इसे नहीं मुठी बन करोगे तो आपके हाथ में आ जाएगा ये इतना छोटा सा है ग्ताम मुन्ना सात तो आप इसे कहीं भी कैरी कर सकते कि आप अपने घुषूर्ट के पॉकेट में भी रख सकते बहुत ही चोटा सा यह कि आप देख सकते हैं आपके हाथ में बिल्कुल नन्ना मुन्ना सा पर यह छोटा जरूर है पर छोटा पैकेट बड़ा धमाता है तो इसमें जो स्पीकर्स दिये गए वह बहुत ही लावड है और एक्दम क्रिस्प है तो बहुत ही अच्छे स्पीकर्स है ऐसा नहीं है कि कुछ बहुत ज्यादा नहीं दिया गया है सिर्फ एक आपको पावर बटन मिलता है और एक माइक्रो यूएस्बी मिलता है इसको चार्ज करने के लिए तो मतलब थोड़े फीचर्स इसमें कम है वॉल्यूम का वो सारे नहीं है इसमें पर चलता है आपके फॉन से कंट्रोल क प्रेकर करके तो ब्लूटूथ फॉर पॉंट हो दिया गया है जो कि स्टेवल कनेक्शन मतलब बहुत अच्छा नहीं है अभी तो प्लूटूथ 5 point हो आ गया है फर इसमें 4.09 है तो थोड़ा कम है उन भी है पर वह यूजने किया गया इसमें 4.09 किया गया है तो मेरे हिसाब से थोड़ा पीछे है मतलब आपको अगर Bluetooth speaker थोड़ा दूर है एक रूम में है और आपका फॉन दूसरे रूम में तो यह connect नहीं हो पाएगा आपको फॉन तो Bluetooth जिसमें भी फॉन में Bluetooth हो वो सारे के सारे Nokia के डबले से लेकर MIK6 तक सारे के सारे में connect कर देगा है इसमें noise reduction CVC दिया गया है ताकि आपको अच्छा सा साउंड मिले और अगर आप इसमें microphone भी दिया गया है तो अगर आपको कोई call आया तो आप उसमें बात कर सकते है या फ सुना ही देगा ऐसा नहीं किसे तो इसा बिल्कुल नहीं होगा यह बहुत ही छोटा सा है आप कहीं पर भी कहरी कर सकते है और इसमें आप दोरी बांद के इसको कहीं भी लटका भी सकते है जैसे कि अगर आप cycling कर रहे हो तो cycle के या फिर आपका backpack है तो उसकी chain पर तैसे लटक के सारी जगा गून सकते हो आप कई पर भी लटक जाएगा इतना नना सा मुनना सा है प्यारा सा है तो मेरे हिसाब से बहुत बढ़िया है और Bluetooth 4.0 हो दिया गया है इसलिए थोड़ा पीछे है connecting के मामले में बाकि बिलकुत sound के मामले में या फिर charging सब कुछ बहुत ही बढ़ि connection के मामले में और energy को मतलब battery को save करने के मामले में